अस्सलाम वालेकुम ये thank you HASCOL के नाम से जो टाइटल है, ये इसलिए बनाया है, थैंक यू बोला है कि वो लोग जिन्होंने पंद्रह दिन पहले वाली वीडियो देख के इन्वेस्ट किया था HASCOL में, आज वो सिर्फ दस बारह दिन में ही माला माल हुए बैठे हैं। If you invest in HASCOL, इस टाइटल के नाम से वीडियो बनाई थी बारह तेरह दिन पहले, प्लेलिस्ट में पड़ी है, जाके ज़रूर देखिएगा। उस वक्त चार रुपये पे ट्रेड कर रहा था, तीन इशारिया नब्बे, तीन इशारिया अस्सी या समझ लें चार रुपये के आसपास। तो मैंने साफ साफ कह दिया था कि अब यही वक्त है HASCOL में जो नए बंदे एंट्री ले सकते हैं, नए लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, ये बात मैंने कही थी। और आज अल्लाह का शुक्र है दस बारह दिन में डबल के करीब होने वाला है HASCOL। आज तीसरा अपर कैप लगा है, सात रुपये पे पहुंच चुका है। इंशाल्लाह आठ रुपये या हो सकता है आने वाले वक्तों में या कुछ दिनों में नौ दस तक भी आराम से चला जाए। और अगर ना भी आ ना भी गया तो चांस हैं, थोड़ा टाइम लग सकता है दोबारा। और मैंने एक उस वीडियो में या उससे पहले भी एक दो बनाई थी, उनमें साफ साफ बताया था कि कौन लोग जो हैं HASCOL में एंट्री कर सकते हैं या कौन लोग होल्ड रख सकते हैं और कौन लोग स्किप कर सक कर जाएं। जिन लोगों को मैंने कहा था कि स्किप कर जाएं, वो वाली वीडियोस भी सबका वीडियोस देखेंगे तो उनमें कंफर्म हो जाएगा कि कौन कौन लोग जो है। अव्वल तो बहुत जो पहले वाले लोग हैं जिन्होंने एक साल, दो साल, तीन साल पहले इन्वेस्ट किया होगा, चार सौ, तीन सौ, ढाई सौ के लेवल पे या पचास या सौ के लेवल पे, यानी जब पचास, सौ, दो सौ, ढाई सौ पे HASCOL था, वो लोगों की अब तो, तो छुट्टी हो गई होगी। लेकिन चलें कोई बच्चे हुए हैं तो वो लोग बेशक अभी सही स्किप कर जाएँ, उनके उनका टाइम आने में अभी बहुत टाइम लगेगा। और जिन लोगों को मैंने कहा था कि वो लोग उम्मीद लेके बैठे रहें, वो बीस वाले या उससे नीचे वाले हैं, बारह वाले, दस वाले। अब देखें ना, सात से आठ वालों का रेट वापस आ गया है जो लोग पहले से इन्वेस्ट करके बैठे थे। तो अगर रेट वापस आया है, अगर उन्होंने एवरेज आउट की हो होती तो अब तक शायद बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी अर्न कर चुके होते। अगर किसी ने आठ पे ख़रीदा था और चार पे एवरेज आउट कर लिया है तो ग़ालिबन छः रुपये एवरेज आउट बनेगी, और छः वाला आज सात पे आया हुआ है या कल हो सकता है आठ पे भी जाए, तो साथ साथ अच्छा खासा प्रॉफिट भी उन्होंने अर्न कर लिया है। और जिन्होंने नए लोग थे बारह तेरह दिन पहले जिन्होंने ख़रीदा होगा, आज अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने डबल से भी ज़्यादा कमा लिया बहुत ही मुख्तसर टाइम में, दस से बारह दिनों में ही। तो मार्केटें ऐसे ही काम करती हैं। वैसे भी आजकल मार्केट में तेज़ी का जो ट्रेंड है वो छाया हुआ है। मार्केट में पिछले पंद्रह दिन से मुसलसल तेज़ी का जो ट्रेंड है, अभी तो ये स्टार्ट हुआ है, ये तेज़ी तो कुछ भी नहीं है, अभी तो ये एक छोटी सी झलक है। आने वाले कुछ महीनों में, एक साल या दो साल में जो बहुत बड़ा तेज़ी का तूफ़ान आने वाला है वो आप ज़रूर देखिएगा और उसको मिस मत करना। आएगा स्टेप बाय स्टेप, स्टॉक्स नीचे की तरफ भी गिरेंगे बहुत बुरी तरह से, ऊपर तरफ की तरफ भी जाएंगे, अप्स एंड डाउन साथ साथ चलती रहेंगे। अब ये नहीं है कि सीधी लाइन में ही सब कुछ ऊपर चला जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, टाइम लगता है हर चीज़ पे।
लेकिन उम्मीद है आने वाला जो तेज़ी का तूफ़ान है, उसमें नब्बे परसेंट जो स्टॉक्स हैं, जो अच्छे स्टॉक्स हैं, वो तेज़ी की तरफ़ जाएँगे और बेतहाशा बहुत ज़्यादा जो है, इतनी ज़्यादा तेज़ी कि जो सबका पिछले रिकॉर्ड हैं शायद वो भी टूट जाएँ इस हद तक। बीच में कुछ होंगे पाँच परसेंट, वो शायद अपना वही लेवल मेंटेन रखें। जैसे एक मिसाल के तौर पे 2020 में जब तेज़ी शुरू हुई थी, जून 2021 तक लगातार सवा साल तेज़ी का ट्रेंड रहा है तो बीच में ये दो ऐसे स्टॉक्स थे HASCOL और बैंक ऑफ़ पंजाब, जो बिल्कुल नहीं चले, बल्कि चलना तो दूर की बात, उल्टा मंदी की तरफ़ ही गामज़न रहे हैं। बाकी ऐसे ऐसे स्टॉक्स भी हैं जिन्होंने बीस बीस गुना परफॉर्मेंस दिखाई है, जैसे टीआरजी और भी बहुत सारे हैं। तो ऐसा ही ऐसा ही होता है मार्केटों में, कुछ ना कुछ अजीब सी सूरत हाल बनती है तेज़ी के दौरान भी, और जब मार्केटें मंदी की तरफ़ भी चलती हैं तो उस वक्त भी ऐसे ही सूरत हाल बनती है। बहरहाल अभी पॉजिटिव ही रहें, आने वाले कुछ साल पॉजिटिविटी ज़्यादा है, शॉर्ट सेलिंग से परहेज़ करें, अच्छे अच्छे स्टॉक्स ढूंढिएगा, और जब कुछ लोग कह जो हैं कह रहे होते हैं माहिरीन, तो उनकी बात मान लीजिएगा। हमारे अलावा भी बहुत सारी दुनिया बैठी है, बहुत से चीज़ें बता रही होती है, उनकी बात बेशक मान लें तो आपको अच्छा खासा फ़ायदा जो है देखने में आ सकता है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।